कि क्या वो थोड़ा और आगे जाने की कोशिश करेंगे या फिर नहीं यह अलग लेवल का गेमपले अपार्टमेंट की फाइट सम्मीश अरे एट भी बहुत कम वेन आपे फास चुगे वो एक प्लेयर को डाउन करेंगे और वो रैंडम स्मोक की बीच में कोश शॉट लेरे क्या वो कनेक्ट कर पाएंगे देखने वाली बात लेकिन ऑप्चन बचेंगा नहीं वन वी वन के इस फाइट की डीबियस वर्सेस एट्वल के कालान वोट बस हम देखने वाले हैं चलिए शुरुआत करते हैं आज के दिन के पहले मुकाबले की तरम बढ़ेंगे एरैंगल का ये मुकाबला और वो कहां से निकलता हुआ टीम के साथ एक अच्छी सिनर्जी बैट गई तो मज़ा बहुत आएगा बट ये क्या हुआ प्लाश की चर्चा हम हमेशा करते हैं और प्लाश यहां पर भी होगा अल्टू एक अच्छा दॉप निकाला ज़रूर उन्होंने और मुझे लगता है ये एड्वांटेज भी मिल सकता है उस टीम को और भी फाइट की शुरुआत हो चुकी है वाइपर उनको भी नॉक किया जाएक है क्यों ही वो थोड़ा आगे जाने की कोशिश कर रहे थे डाउन किये गए पर आसानी से शायद उनको रिवाइब किया जाप है पर इन सब के बीच में सील एक और खिलाडी अपना डाउन कर बैठे की रिडॉक्स एक अच्छा अंगल उनके पास था एक और तीम मौझूद है अगर वो रश करनी की ठानते तो फिर शायद दिक्कते थोड़ी के मिनी इस्पोर्स की तरफ से बढ़ जाए मैं आपसे आज सुबह ही बात कर रहा था कि यूएंपी का कमाल और खास कर अगर सप्रेस्ट यूएंपी आपनेगा उनके प्रितिद्वन्दी जो टीम है उनके परिंसप के बीच में एम गौर्ड एक नेट का शिकार होंगे फ्यूरी के दुवारा और इसी के साथ साथ एक आखरी जो खिलाडी बचेवत ही टीम आएगी उनको ओपन से होके निकलना पड़ेगा और उस चीज का फाइदा शायद वो बहुत जल्द उठाते हुए आपको दिखाई दें अलगी लेवल की फाइट हुई है यहाँ पर केमिन e-sports के लिए क्योंकि वो यहाँ पर एक ऐसी दिगा फस गए जहाँ पर उनको आशा इनीदी के कोई फ्लेयर होगा के साथ ही वो भी उनका पूरा-पूरा साथ दे रहे हैं कि ग्रेड फ्लो किया जाये सही ठिखाने पर फ्लो किया जाये अलगी वो खिलाडी वहाँ से निकल गया देखना यह कि क्या वो थोड़ा और आगे जाने की कोशिश करेंगे या फिर नहीं वो खिलाडी वहाँ पर पहुँच गया और आप दो खिलाडीो के साथ उनने आगे बढ़ने की जरुवत पड़ेगी पर LNC वो अभी भी डिसंगेज नहीं करना चाहते दिखें डिसंगेज क्यों करें जब बुल्जाई के नेट्स बिल्कुल बुल्जाई की तरह वहाँ पे जा रहे हैं पहला नेट कितना शांदार दूसरा नेट और भी शांदार तीसरा नेट भी आलमोस वहाँ तक पौछ चुका था और अब वो फ्राग्स निकालके शायद आगे जाना चाहें बट चलिए ऑक्साइड को भी यहाँ पर नौक किरा जाएगा मनू आखरी प्लेयर बचे हैं इस टीम से एक नौक बचार वहाँ ने निकाला है बट वो काफी नहीं है मैं जी क्या लगता है इनको डिसेंगेज करना चाहिए या फाइट में पूरी एंगेजमेंट दिखाएं या अपनी अब तो खें कि स्मोक का बढ़ी अस्तमाल किया जारे पत्थर है वहाँ पर अगर वो पेर तक भी आते तो शाय पर्याप्त मात्रा में स्मोक हुए तो अभी भी वो अपने आपको बचा के रख सकते हैं पर गन बास्रा उनको डामिज पढ़ा पर हंटर्स वो उपर मौझूद थे बढ़ेंगी बिकॉस मोक तो अल्रेडी करे हुए हमाँ पर वो अभी भी आगे चानी रहे बट उसे राखते से इजी पीजी वो जहना जरूर चाहते थे बट उसको भी यहां पर नौक किरा जाएगा शिकारी जोड के तौरा बट धंटर्स को फिनिश कंफर्म जरूर करेंगे और यहां पर ना फिनिश कंफर्म करने के लिए भी रेस लगी अपर्मेंट की फाइट्स अंब निकाल सकते हैं वो का पूरा है उनके पास आखरी सर्कल कहा बनेगा देखने वली बात बट वहां पर उन्होंने प्लेयर्स को स्पोट किया उनको भी नौक करा जाएगा यह अलग लेवल का गेम प्ले अपार्टमेंट की फाइट्स हमेशा मसेदार होती है और यहां पर जाएंगी बट शिकारी वो शिकार करना चाते हैं हंटर का शिकार चलिए शांदार नेट करेंगे अपने अपोनेंट को नौक और फिनिश भी किया जाएगा नौ फिनिशेस के साथ टीम रेकनिंग इसको और शिकारी वो नीचे आये हैं और वहां पे एक और खिलाड डाउन है उनको भी शिकारी की तुड़ा समाप किये जाएगा मुझे सबसे बढ़िया लगा जिस तरह से शिकारी वहां पे चले गए है उस कवर को पीछे वो गए है बट सिपोई के कपपर को भी आपे डाउन किया जाएगा शांतार तरीके से आकरमनिया पे चलता हुआ और जिस भी खिलाडी को अपार्टमेंट में खेलना आता है उन सभी खिलाडियों को फाइदा जरूर मिला है बट जैक्स वो जाद तेर पचेंगे नहीं नेड आएगा क्राविटी का हर तरफ से रेकने के प्लेयर्स ये दो खिलाडी लेके चले जाएँ पर इन सब के बीच में एक ग्रनेड आता हुआ बाड पर उनका ग्रनेड तो बहुत ही ज़ादा गुड था वहोँबबबबबब बाड नॊक किया ग्रनेड और जानते हैं के इस परड़िकुलर मैस में कौन के लिए एक और मौका रहेगा तो सब्तागी स्पोर्स और बहुत सारी टीम जिन फेतर प्रदर विजिंग की उपर चड़ ज़रूर रहे लेकिन एक खिलाडी उपर मौजूद है और ऐसे में रिबू वे एक वोपनिंग निकाल सकते उस आफ़गा टैंगल से अब एक जगे उतना खिलाडी रहे गया और वो क्या रिवाइव करने के लिए फोर्स किया गया हर्सित के दवारा बीच में कुछ वैसा यहां पर हुआ भी बट नूबी वो जितनी तीजी के साथ आया है अलरड़ी यहां पर खिलाडी मौजूद है उत्रिये गन्मास्टर कुनों ने इंस्टेंटली डाउन किया ऐसा लगा जैसे उनको पता है कि प्लियर मौजूद कहां पर है और इंस्ट सब्सक्राइब कर दिए और यह एक बहुत बड़ी गलती कर दी गई टीम रश के द्वारा वो खिलाडी समझ नहीं पाया कि वो दर्वाजा आखिरकार था कहां पर गलत जगे में भी कर दिया जाएगा एक बहुत बड़िया रहा नहीं था और खासका टीम रश उनको अमने शुरुआती दौर में इलमिनेट होते विए देखा था और एक गफ़र से लगब कहानी सेव जहां पर उसके दो खले डाउन कर दिएगे तीसरा कि लाड़ी भूगी उनको भी डाउन किया जाएगा पाएगा रीसेट का एक बॉका मिला है टाइम मिला है और उसको बहुत बड़िया तरीके से प्राइटाइब करते हुए सिपॉय की तीव पर इन सब के बीच में स्टोन वो बचे हुए थे उन्होंने सिपॉय के खिलाडी को देख लिया था पर अभी भी आप देखिए कि वो डीबेस के इस्तमाल करते हुए दिखाई दे रहे थे वो आखरी बुलेट थी उनकी डीबेस के अंदर वो चलाते ही रिलोड पर गया औ पर बैड उनको पिछलिया मैच उनका खराब रहा इस मैच में वह बहुत सारे फिनिशन निकाल सकते हैं अगर चारो खिलाडी अलग अलग तिक्षाओं में देखे तो यह सारे फिनिशन उनके खाते में भी जा सकते हैं पर उन्हें वो प्लेस्मेंट पॉइंट के साथ चाह सही समय पर अंदर गए पर इन सब के बीच में पीयल की स्कौर्ड उनका भी अलेड मुश्किले बहुत बढ़ा सकता है उनकी फिलहाल किसी और की वो गनेड मुश्किले बढ़ाएगा साथ उसी के साथ तैयार है पर मुझे लगता नहीं है फ्रागर की पोदिशन किसी को पत मैं बात करी रहा था कि इतना ज्यादा अंदर जाने की जरुवत नहीं थी अलतु को आपे नौक किया जाएगा और टीसी डब्ली अगर आप टीसी डब्ली की बात करें कम से कम उनके पास वो स्पोक्स जरूर मौजूद है फ्यूरी उनको टेक्डाउन किया जाएगा इंस् इस मैश में नौ निकाला अलड़ी दो मैश में वो तीस बाकी मैप से आप कंपेर करते हैं अम पेलफा वाला आइलेंड की तरफ जाना लगभगते हैं यहां बट रुइन्स के ऊपर एक मुकाबला यहां पर टॉप क्लाश है कुछ इस तरह के होते हैं अगर आप उत्रेट गन आपको मिलगी आप दीद रहें, simple as that, बट यहां पी का स्नाइपर के साथ वो क्लोज रेंड पर शॉट देना चाहते हैं यह बहुत इंट्रेस्टिंग हो सकता था, बट वो शॉट ब्लैकलेस्टी स्पोर्ट पिष्णा मुकाबला भी बढ़िया खेल के गए थे वो और यंग ब्लर्ट उनके सामने है, ये लिजे स्पार्टन जोकी नौक खिलाडी तो उनका फिनिश सिक्योर किया जागा लेकिना दित्तिया, वो थोड़ा फस्ते हुए नदर आए, आगे की तरफ वो जाएंगे, बाती की खिलाडी यहां पर मौजूद है और अब एक 1v4 का यहां और दोनों के लिए वो अंक बहुत जादा जरूरी है, ये करना क्या चारें किंग डीमन मेरे कहलते हैं, वो वीकल उपर चड़ाने की कोशिश कर रहे थे और फाइनली वो चड़ाते हैं, जी नहीं अभी भी वो वीकल उपर नहीं चड़ा पाएं, वो खिलाडी अभी एक 1v2 का सिनारियो अभी भी बचता है, और उस पे वो रिवाइफ करने के लिए जा रहे थे, पुड़ा संबल के खेलना पड़ेगा, यहां पे किंग टीमन को स्पॉट उनों ने ज़रूर करा है, यहां पे विकी को शॉट देने की कोशिश और सारे शॉट में सोते हैं, ब अप PGIS का हिस्सा बनेगे, लेकिन टीम रेकनिंग, आप एक गलती कैसे कर सकते हैं, एक ही वीकल में चारो खिलाडी सवार हो करके जारे, एक experience लाइनप आप हैं, और ऐसे में एक बड़ी गलती वो करते हुए नदर आया, और अब ग्रिनेट का जो प्रहार है, वो होता हुए और नदर आएगा रेकनिंग के उपर, यहां से बच के निकल पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल, हलाकि एम गॉट को डाउन दरूर किया है, चार खिलाडी वहाँ पर मौजूद है, फिर भी एक एक करके वो आगे आते वे नदर आएंगे, टीम सील, एक बार फिर से वो ख खराब प्रदर्शन, खराब जो कॉल आउट्स हैं, वो हमें देखने को मैड ओपी की बात करें, रिवाइवल के इलावा और कोई आप्शन उनके पास खेर पच्ता भी नहीं है, यही वो एक्स्पिरियंस का डिफरेंस है जो देखने को मलता है, आंकी, इतनी खराब और वो मॉलेटर वो भी कनेक्शन डूनेंगे, चली आखरी में आते आते, इन दो प्लेयर्स ने एक अच्छा यहां पे सांविच सिच्वेशन बनाया, और रेकनर्स, अब वो भी बैक्पुट पे गए, एक बर फिर से, जी हां हंटर्स, अब वो एक आखरी खिलाडी बचे और पोडिशन उनकी भी पूरी तरीके से रिवील्ड आउट है, उनके पास पॉका भी नहीं है बचने का और उनको एजली टेक डाउन किया जाएगा, टीम सील, सील दर डील करते हुए, हाल गाडी लेके जाना पड़ेगा, बट यह क्या किया, C.A.S. वो अचानक से यहां से आए बिना information के push कर रहे थे और टोनों फ्लेयर्स को एक जटके में गिरा दिया जाएगा, ज़र आए वो, बट यह जाना ही क्यों चाहते थे, वो वहीं पे hold कर सकते थे, उनको भी पता है, बहुत सारे players यहां पे अभी हैं, जो survive कर रहे हैं और वो लास्ते में हो सकते हैं, बट केमिन e-sports, यह team है जो बिल्कुल clear देखने को मलता है, smokes उनोंने फैला दिया हैं और वो direct push-in करना चाहते हैं, बट एक problem है, गाडिया नहीं है, उनके पास pedal ही push-in करना पड़ेगा और बहुत मुश्किल होगा यह करना, और meanwhile Venom, उनने lunatic के उपर एक knock भी निकाल दिया, सोने पे सुहागा और वो जो pressure वो create करा गया, अब आप देखें उस एक knock से एक खिलाडी जाएगा, revive करने के लिए, तो दो प्लेर्स वापे कब हो जाएंगे, बट केमिन e-sports, उनके उपर वो पलट वार भी आएगा, बेहितरीन ग्रिनेट के साथ स्वागत किया जाएगा, केमिन e-sports का, और अब बुझ के लिए बढ़ेंगी Fury, उनको भी टेकडाउन किया गया, वेनम, वो एक आखरी खिलाडी बचती हुए नजर आएगे, क्या बेहितरीन प्रदर्शन हमें लुनाटिक e-sports के द्वारा देखने को मिलता हुआ, इसे प्लेर को शॉटकन के साथ एक मोका है, उनके पास यहां पे फोर फिनिश्स निकानने का, बट नेट्स की वर्शा भी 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 यहां पे होती हुई, केमिन e-sports, वो पूरी तरफ से बैक फुट पे जा चुके हैं, बट अब पुछ की बारी है, नेट्स भी आ रहे है, एच भी बहुत कम, वेनम बापे बट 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 देखेंगे, वो एक फिर भी एक प्लेयर को डाउन करेंगे, किया वेनम यहां पे एक अलग दरजे का करके दिखा सकते है, जब टाया उनके तरफ से, एक तरफ से, एक तोड़ा पीछे रखा हुआ हुआ है, ताकि वो ओप अगल बना सके और बहां से बहां से यह फिनिश भी यहां पे अमेजिंग ने चुडा दिया, विच इस वीली गुर्ड कि नॉक उन्होंने नहीं ने किया था, बट यहां पे लुनातिक के प्लेयर्स वो ओपन में फस गे बट वो फिनिश को यह और ले गया, जीटू के सत्या थे तो वहां पे वो फिनिश लेक करके गई हैं, के लिए अगले पे इज पर चलते हैं, यहां पे भी कुछ टीम्स और वहां पे हम नजर डालेंगे इन 16 टीम्स के उपर, जिनका यह सब्ता है, यह तीन मुकाब्ड का अमेजिए बताने का तरीक, अंगल का यह बने हमां खत्रे को जरूर पा सकते हैं, टीम ए सीधा स्लामिन करा है इस कंपाउंड के अंदर बिना किसी इंफोमेशन के और यह बहुत भारी पड़ेगा, एंपायर खुद आगे गए, वो जाके नौक हो गए, स्टॉम यहां पे एच्प उनकी बहुत जादा कम, और उनको भी किसी शन नौक किया जाएगा, वो भी यहां कंप्लीट कर लिया है, आपको फिनिशिस चाहिए, अगर आप यहां पर भी इलिमिनेट होते हैं, तो शूल ने प्लेस्मेंट पॉइंट आपको मिलने वाले कालान, उन्होंने फ्रीक को देख लिया, नौक किया गया है, पर अभी भी क्या चार्ज करना वो पसंद कर सकते है ठाकर उनको भी देख लिया गया, अपको के त्वारा उन्हें भी नौक कर दिया गया, और अब बजिते हैं मात्र एम गेमिंग के दो खिलाडी, और अब पुश करना बनता है, गाड़ी आई पाइसर के उपर चड़ चुकी, और अब एक आखरी खिलाडी एम गेमिंग का ब जाएगा, और देखते ही लजी वो आचिक है, विंड गॉड उश किलात उनकी थोड़ी सी ज्यादा बढ़ने वाली है, एक और खिलाडी वाँ पर महुद एक खिलाडी बहार आए वो, अपने आपको उन्होंने बचाया, और देखते ही देखते ही विंड गॉड उन दबु यहां से चिकन भी निकाल सकते हैं, इस्पेशली शैडो पोजिशन चांदार, एक अचा स्प्रे एक लिर को नॉक किया, बहुत कब बुलिट्स का इस्तमाल वहाँ पे उन्होंने किया, और साथ में इंसेन के तुम नभी भी, शांती पूर्वक वो आगे बढ़ने की पूरा खेल यहां पे नमबर वन के हाथों से वो चीद के लेगे और वो यहां पे लेके जाएंगे, इफिनेटली लेके जाएंगे पीछे से और भी जो खिलाडी है वो आइनस के भी आते वे नतर आएंगे और एक बड़िया बैटल जो में देखने को मिल सकती है तो वह ओवर पीक किया वापे ओवर कमिट करने की कोशिच बत्रणवीर यह शॉट का कनेक्शिच फाइनली आएगा एक ट्रेट मेने की कोशि और देखना यह कि कुछ भी कवर पॉराइड कर सकते हैं या फिर नहीं और रनवीर उन्होंने धाकड को समाप किया मैं तो सोच रहा था कोई टीसरी टीम आई थर्ड पार्टी करने के लिए और उन्होंने वो जो फिनिशेस निकाले भी नहीं थे फ्रीक के दोरा एक इन्सेंटली उनको भी टेकडाउन किया गया ट्रेट बहुत बढ़िया तरीके से लिया गया और अब पार जर्ड बच्ते आगरी खिलाडी डामेज बहुत जादा और काफी आसानी से आवशकता आपको पढ़नी चाहिए नहीं और टाइनस के रनवीर उनकी जितनी तारीफ की जाए उतनी कम ही रहने वाली है साथी साथ एक और स्कॉर्ड का कोलिजन हमें देखने को मिलता हुआ एक वन वी बन की वो फाइट लेकिन प्रेंस वो बहुत बेहतरीन प्रदर्शन करके जाएंगे दो खिलाडियों को वहाँ पे डाउन किया गया और यूनाइट होते हु वो अकेले यहाँ पर रुख गए बाकी सारे खिलाडी आए और चले गए और रना दीर वो बस्ते हुए नजर आए इंस्सेंट और इंस्ट फिनिश और वहाँ पर एक नौक उन्होंने और निकाल दिया था और देखते देखते एंपायर है उन्होंने भी एक नौक निकाला तो सभी खुद भी समाप्त हो गए और साथ ही साथ वाइपर को भी उन्होंने नौक किया अपर ये मेडल विंग्स क्या कर रहे हैं आप निकाल नहीं रहें पर अपने ही खिलाडी को उन्होंने ग्रिनेट से डाउन किया वो रश करना चाहते थे विंद्गॉड के ऊपर एक अपनी टीम को दिला पाएं। अपनी टीम को लेकर के आचुके बूस्टर्स भी उनके पास मौझूद नहीं फाइनली उनको बाहर निकलना पड़ेगा और वो रैंडम स्मोक की बीच में कुछ शॉट ले रहे हैं। करके दूसरी तरफ से वो बाहर दिकलती वे नजर आया अपर रीफ्लेक्स देखिए। मेडिकेट लगाएंगे और वो अपनी टीम को टॉप फ्री में लेकर निकाल सकते हैं। जी नहीं वो फिनिश्ट उनके खाते में गया नहीं लेकिन जादा तेज हैं। करेंगे कालान को और इसी के साथ लो एक शांदार वो आपसी उस टीम के द्वारा पर देखने को मिल सकते हैं। आप कह सकते हैं कि हाँ एवरिज प्रदर्शन तो करके करने की कोशिश यहां पर सारे प्लेयर आप है। कि पिछला मुकाबला क्या बेहतरीन प्रदर्शन करके दिखाये लेकिन इसी के साथ स्टेलर टाइटन्स उसकी जो फाइट है वो देखने को मिल जाएगी। गेमिंग यहां पर आए हैं और बूट कैम्प में कौन बनेगा चैंपियन वो देखने वाली बात टीम एम की बात करें हाला कि पूरी तरीके से बाकपूट पर है बट स्टेल वो एक फिनिश सेक्योर करने में कामयाब हुए जरूर और देखते ही देखते जॉड की बात करे Фिनिक्स की बात करे जरफ की बात करे थीनो ही खिलाड़ी लो नचपी देखने को बिलते हैं और यह क्या टीम क्लो आप यह गलती कैसे कर सकते हैं हम इसी चीज की चर्चा भी कर रहे थे तीन खिलाडी डाउन हो जाएंगे जौट बचते हैं वो आकरी खिलाडी त honest प्सिन कर सब वक्ती बताएगा और पहले प्लेयर को तो नौक किया है उस प्लेयर को खटम भी वो यह पर करेंगे बहुत असानी से तूस्य प्लेयर को शोट इस नौक करा जाएगा बिल्कुल में कही रहा था के रनवीर बनेंगे इस रनके बीर बट वो एक प्लेयर अभी पीछे से पेड़िए कर आपको कि दूर से कोही क्लाडिय के पर स्प्रे रहेगा नहीं आया तो वह आगे जाने की कोशिकर रहे थे पर आगे जाने की कोशिक तो कुन्ति क APIs करें. वहीब बस्तित की Karma कोरा Everett昨 शीर अब और दिन रहा है उनकी अगर पेशिट की बात भी जाएगा विट गॉट फाइनली एक पाई जुटकी होती आपको नजर आएगी यह बहुत क्रेजी एरिया सा बन चुका है जहां पर एक तरफ इंसेन फूरा गेट कीप करने वाले हैं और SP के प्लेयर्स एंटर करना चाहते हैं और तर्याप्त मात्रा से जादा अंक वो अल्रीडी लेकर के जा चुके हैं लेकिर अभी उनकी जो नजरे हैं वो टॉप 16 पे हैं और उसके लिए और अंक की आविशकता जरूर रहने वाली है बट विंड गॉड वो चेंज करने के लिए इसे विंड की डिरेक्शन जी की ज किया जाएगा और काफी आसानी से आप सकते हैं कि वो जो फिनिशेद है वो सिक्यूर किये जाएंगे नमबर वान इस्पोर्स उनक पर एक प्लेर अभी भी भी नमबर वान इस्पोर्स का बचा हुआ है वो जोन के बाहर है वहां से एंटर करना जोन केंदा थोड़ा मुश् जरूर है वहीं टीम विंट गॉट की बात करें साथ फिनिशेद उनके पास आ चुके हैं यह वो कमबाक का मैच है जिसकी हम एक्स्पेक्टेशन रख रहे थे विंट गॉट से एल को लेके आ गए थे अब यहाली में खत्म हुए है वहां पे विंट गॉट के द्वारा बट समीतार को नौक करा गया है और मेटल विंग जरूर यहां पे चिकन लेके जाना चाहेंगे लेकिन आप यहां पे अगर पोजिशन देखेंगे ना उसके बाद भी मात्र तीन फिनिशेश आपके पास कैसे हो सकते आपको जादा फिनिशेश निकालने चाहिए थे वहां पे बट आपी चोड़ और यहां पे उनके पास मोगा इस पॉट उनको करा गया शॉट लेनी की कोशिस मैक्स की तरफ से नौक निकालना चाहिए वहां पे अब दोनों प्लेर्स आचुके हैं हाईर ग्राउंड एडवांटे ज़रूर है चली एक फ्लेर को टाउन किया जाएगा दूसरा फ्लेर भी यहां पे पुरी तरह से बाक्विट में बट आमी चोड़ क्या वो यहां पे एक बैजिकल करके दिखा सकते हैं ही टेक्स वन ड प्लेएंटी किया कर दो तरह सकते हैं हाई हाई है